Hey guys, welcome to muskaan's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ protein से भरपूर paratha, sattu ka paratha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ sattu ka paratha बनाने के लिए हमें चाहिए होगा सबसे पहले सत्तू। तो यहाँ मैंने लगभग दो कप सत्तू लिया है। उसके बाद मैंने उसमें एक बड़ी Chopped प्याज डाली है, छोटा-छोटा चॉप करके, और थोड़ा सा garlic paste और थोड़ा सा green chilli और थोड़ा सा सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर इसमें मैंने थोड़ी सी अजवाइन ऐड करी है और थोड़ा सा mustard oil यूज़ किया है। इसके बाद इन सबको हमें मिक्स करना है अच्छे से। आप स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। और फिर इसको मिक्स करने के बाद थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। पराठे के लिए सबसे पहले हमें डो रेडी करना है। यहाँ पे मैंने थ्री स्कूप आटा लिया है। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक स्मूथ सा डो रेडी कर लेंगे। और लास्ट में मैंने थोड़ा सा देसी घी डाल के इसको सॉफ्ट कर लिया है और फिर इसको रख दिया है। आप देखते हैं हमारी stuffing कैसी हो गई है। तो ये इसमें जैसे हमने सॉल्ट ऐड किया था तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी इसने रिलीज़ किया है, जिसकी वजह से देखिए बाइंडिंग कितनी अच्छी आ रही है। अगर ऐसी बाइंडिंग ना आए तो आप इसमें दो से तीन चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। तो चलिए इसका हम paratha, गोल paratha बेल लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच stuffing इसमें फिल करी है। अच्छे से इसे दबा दबा के प्रेस करके इसमें stuffing को भरना है, बिल्कुल ऐसे ही। और फिर धीरे धीरे इसे साइड से घुमाते हुए, देखिए इसको ऐसे अच्छे से ऐसे प्रेस करके और साइड से घुमाते हुए एक लोई जैसा इसे कर लेंगे। और फिर इसे हल्के हाथों से प्रेस करके और थोड़ा सा आटा लगा के एक गोल सा पराठे जैसा बेल लेंगे। ध्यान रखिएगा इसे एकदम से बेलना मत स्टार्ट कर दीजिएगा, नहीं तो ये फटने लग जाएगा। तो ऐसे हल्का सा प्रेस करके उलट पुलट करके इसको बेलना है। तो ये देखिए हमारा paratha ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसे गरम तवे पे इसमें ऑयल यूज़ करके, आप इसे mustard oil में भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ ऑलिव ऑयल यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें mustard oil का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो sattu ka paratha होता है ना, ये बहुत ही देसी टेस्ट देता है, क्योंकि इसकी जो stuffing है इसमें भी हमने सरसों का तेल यूज़ किया है। तो आप इसको सेकते टाइम भी mustard oil का यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पे सेकना है, जिससे हमारे जो पराठे हैं ना बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और यकीन मानिए ये टमाटर और धनिया की चटनी के साथ इतना अमेजिंग लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही हेल्दी होता है। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.